आज के बहले को से लिखें जी वट आर ब्रॉंस्टेड लॉरी कंसेट्स और एसेट्स एंग बेसेट्स तो अच्छे एसेट्स क्या होते हैं बाइदिस कंसेट्स एसेट्स आर दस सबस्टांसेज दैड डूनेट प्रोटॉन कि दा सबस्टेंस लूटनेट्स टान ट डूनेट्ट अच्छा उच्छे पर वटन लॉटेंट्स करते हैं एक्स प्लस से तो डैट डूनेट्स प्रोटॉन इस से नव अच्छे भी लाक्षा मचना स्कार्ट वा आज मारा लेक्चर नॉमर वन है लेक्चर वन चप्टर रीट का asset-based and salts and the question is what is bronsted-lory concept of acid and base to sound that the substance that donate proton is acid what is base the substance that accept proton the substance that accept proton जो प्रोटॉन को accept कर ले प्रोटॉन मीन H+, प्रोटॉन मीन H+, तो प्रोटॉन का acceptor base और प्रोटॉन का donor acid, अब एक्जाम्पल देते हैं इसे एक्जाम्पल आप इप्जाम्पल आप HCL, HCL hydrochloric acid directing by water तो when it reacts, what happens? यह आपका acid है यह proton donate करेगा water को यह proton donate करेगा water को अब अच्छे क्या बन जाएगा water के पास दो hydrogen है जब यह proton accept करेगा तो यह बना देगा H3O प्लस और यहां से CL बाहर निकल जाएगा यह बना देगा CL माइनस तो अब HCL proton donate कर रहा है तो HCL का नाम हुआ acid और पानी proton accept कर रहा है तो पानी का नाम हुआ base अब यहां से आगे हम आगे काम लेके चलेंगे हमने define किया जी acid क्यों होते हैं base क्यों होते हैं अच्छा जब इसकी बात करें जब इसकी बात करें H3O प्लस की तो उसको नाम देते हैं conjugate conjugate acid और हमने इनको define करना है आपने बहुत ध्यान से सुनना है topic बहुत समझने वाल है बहुत ध्यान से लेको अगर आप यहां से वापेस आओ अगर आप लेक्शन को बैकवर्ड लेके चलो तो मुझे बताओ right side पे H3O के पास तीन हाइड हो जाना है right side पे H3O के पास तीन हाइड हो जाना है जब यह वापस आया तो चेक्वरो दो एच रह गए तो क्या इसने प्रोटान डोनेट नी किया backward आओ तो इसने एक H को लूस किया जो H को डोनेट करता है वो तो acid है तो चेक करना इसका नाम रखा गया conjugate acid मतलब ऐसा acid जो बेस के प्रोटान सेप्ट करने से बनें ऐसा acid जो बेस के प्रोटान सेप्ट करने से बनें उसका नाम conjugate acid उसका नाम conjugate acid और अब चेक करो तो CL राइट साइट पे CL के पास hydrogen नहीं है अगर backward आएं तो CL ने प्रोटान सेप्ट किया वैं CL ने प्रोटान सेप्ट किया तो इसका मत्तब यह बेस है प्रोटान सेप्ट कर रही है तो मैं कहते हैं ऐसी बेस जो एस्ट के प्रोटान डुनेट करने के बाद बनें लिखो डेफिनिशन नोट करना बहुत इसका मॉर्टन है यह बनेगी देफिनिशन क्या बनेगी डाइसेट विच फॉर्म बाइए सेप्टिंग प्रोटान बाइबेस देखो कंफ्यूज नहीं हो रहा है यह बेस है बेस प्रोटान सेप्ट कर रही है तो यह बन रहा है पानी ने प्रोटान लिया तो यह बना न और हम कह रहे है यह एसेट है तो ऐसा एसेट जो बने बेस के प्रोटान सेप्ट करने के बाद बेस के बाद कांजुगेट बेस क्या होगी देखो यह बेस है तिके कांजुगेट बेस है ठीक है किसे बनी जब यह इसिड ने प्रोटान डिनेट किया इसिड के प्रोटान देने के बाद यह बनी है तुम कहते हैं, the base which is spawned after donating proton by acid, by acid. दो point note करने जी, दो special point note करने, पहला point, if acid is strong, अगर acid strong है, if acid is strong, then its conjugate base, its conjugate base is weak, तो इसकी conjugate base weak होगी, and vice versa, and vice versa, मतलब इसका उल्टा भी ठीक है, अगर acid weak है, तो base strong होगी, if base is strong, अगर base strong है, then its conjugate acid is weak, and vice versa, मतलब कहानी सारी है, हर acid में एक base होती है, हर acid में एक base होती है, अगर base strong है, तो उसका acid weak होगा, अगर acid strong है, तो उसकी conjugate base weak होगी, जा अपस में मेशा opposite होगे, L T होगे, एक चीज strong तो एक चीज weak, support मारे पास HCl है, तो आइनाइस करेंगे, यह बनाएगा, यह positive और यह बनाएगा, C L minus, अब यह acid है, और उसकी base कोन है, है, H negative base है, नाम क्या है, conjugate base, तो अगर यह strong acid है, तो उसकी base conjugate हमेशा weak होगी, that's a rule, that's a rule, जी मैंचे में यह मैंने बताया, कि अगर acid strong है न, तो उसके अंदर base होगी न, वो weak होगी, और अगर acid weak हुआ, like, मारे पास H stick acid है, मारे पास H stick acid है, अब यह एक weak acid है, यह weak acid है, organic acid है, मैंचे weak होता है, तो यह क्या बनाएगा, यह बनाएगा, CH3COO minus, और बनाएगा H plus, तो जी इसकी base हो है, conjugate base, यह क्या चीज़ है जी, conjugate base, तो अगर यह weak है, तो इसकी conjugate base क्या होगी, इसी conjugate base strong होगी, strong acid क्या होते हैं और weak acid क्या होते हैं, जरा बात करते हैं, the acids, the acids that completely ionized, that completely ionized, जो सारे H को बाहिए निकालते हैं, और weak acid क्या होते हैं, the acids that are incompletely ionized, the acids that do not, that do not completely ionized, जिस acid की k a, अभी हम k के बाते हैं पढ़ेंगे, जिसकी k a large होगी न, जिसकी k a value large होगी, k a acid का scale है, हम बात करेंगे, जिसका k a large होगा, को strong asset, यह मारे रूप में पूरा table बना रहा है, और जिसका k a small होगा, वो weak asset, तो यह rule है, यह भी हम पढ़ेंगे details से, मारा next topic इसी के उपर होगा, complete details के साथ, नोचे आज का question हमारे पास होगा, write about ionization constant, बहुत simple question है, ionization constant for water, for water, ठीके जिसके different question है, second question है, write about, सबका answer same होगा, write about ionic product, write about ionic product of water, k w कहते हैं इसको, k w symbol है, इसका symbol भी kw है, इसका symbol भी kw है, इन सबका answer एक ही है, तिसा question, prove that k w equals to h positive ion concentration, multiply by OH negative ion concentration, और यह भी आ सकता है, prove that k w equal to 10 power minus 14 at 25 degree centigrade, प्योर वाटर की बात हो रही तो हम कहते हैं जी प्योर वाटर, प्योर वाटर इस प्योर वाटर इस, very weak electrolyte, and ionizes as, आप जब वाटर का ionize करते हो, तो वाटर आएन, तो कि क्या बनाता है जी, यह बनाता है, h positive ion, और बनाता है, oh negative ion, अच्छा, इसका k c लिखे, k c for this reaction is, क्या बनेगा बताओ, इसका k c क्या बनेगा, क्या formula होता है, product उपर आते हैं, reactor नीचे आते हैं, तो क्या product ने, h positive ion, concentration, multiply by, oh negative ion, concentration, divided by, water, concentration, divided by, water, concentration, note कर ले, क्या formula होता है, मचे k c का, हम पढ़े क्या in the previous chapter, k c equal to, product concentration, divided by, reactant concentration, equal number one, water, जहां भी use करते हो, ना, water, जिस reaction में use करते हो, हमेशा इसको, large quantity भी use करते हैं, as a solvent, और जो चीज़ reaction में large होती है, solvent होती है, वो reaction, वो हमेशा constant होती है, reaction की speed पे control नहीं करती, तो कहेंगे, here, here, water concentration is constant, why, as it, act as, क्या कर रहा है, as solvent, act as, solvent, नी, large concentration, large concentration, तो केसी भी constant है, water भी constant है, दोनों constant दो अठा कर लो, water multiply कर दे, left side पे, तो क्या अंत्र आया जी, h positive ion concentration, और, o h negative ion concentration, here, जी match करू, जब दो constant मिलते हैं, जब दो constant मिलते हैं, तो निया constant बनता है, निया constant बनेगा, उसको बोलेंगे, k, w, क्या, अगस्कुम 2 कह दे, तो 2 क्या बन जाएगी, put in 2, put in, equation 2, यहाँ पुट कर दो, तो क्या बना, k, w, equals to, h positive ion concentration, multiply by, o h negative ion concentration, यह बच्छे, आपका प्रूव हो गया, जाओको मैंने question number 3 लिखाया था, यह आपका प्रूव हो गया, equation number 3, k, at 25 degrees centigrade, h positive ion की जो concentration होती है, वो होती है, 10 power minus 7, and, o h negative ion की concentration होती है, 10 power minus 7, यह आपको value याद करनी है, temperature change करोगे, answer यह नहीं आएगा, बदल जाएगा, तो constant temperature पे, room temperature पे, इसकी value fix है, 10 power minus 7, क्योंके पानी neutral है, तो जितने h positive ion होंगे, उतने ही, o h negative ion होंगे, इन दोनों को यहाँ डाल दो, put in 3, put in equation 3, तो आपका प्रूव हो गया, check करें जी, k, w equal to, क्या बच्चे आंसर है, h plus का, 10 power minus 7, o h का answer के, 10 power minus 7, तो मुझे बताएं जी, solve करने के बाद answer के आएगा, 10 power minus 14, तो यह आपका प्रूव हो गया, question, prove that, k, w equals to 10 power minus 14, at room temperature, तो यह बच्चे आपका final proof,